सिरल इशकबाद में शिवान्स का बड़ा स्केंडल हो जाएगा परदा फाश और उस वज़ा से उसकी बहन का रिष्टा तोट जाएगा सिरल इशकबाद में चल रहा है हाई वल्टेज ड्रामा और आप लोगों ने देखा है कि शिवान्स के भाई बहन रादिका और ध्रो अबराय मेंशन में वापस आ गए हैं और वो बिलकुल अपने पापा की तरह ही है जो अपने भाई बहनों को बहुत प्यार करता है शिवान्स के लिए रादिका उसकी बेती की तरह है और अब शो में रादिका का फॉरन से वापस आने के बाद उसकी इंगेजमेंट के एनाउस्मेंट कर दी जाएगी लेकिन कहानी में आएगा एक बड़ा शोक जब रादिका का होने वाला पती उसे शादी करने को मना कर देगा क्योंकि शिवान्स का किड्नैपिंग स्केंडल का सथ सब के सामने आ जाएगा जहां शिवान्स ने कैसे अपने फिल्म को पब्रिसिटी दिलाने के लिए खुद की किड्नैपिंग करवाई थी और अब इस वज़े से रादिका की शादी तोट जाएगी शिवान्स ने अपनी फिल्म को हिट करने के लिए यह सब पहत कंड़े अपनाए थे उसे मालूम भी नहीं था कि उसका ये stunt उसके लिए इतने अब भारी पढ़ने वाला है शिवान से ये सुनकर शौक हो जाएगा और राधिका पुरी तरह से तूट जाएगी जब उसे पता चलेगा कि लड़के ने उसे शादी करने से मना कर दिया है पूरा परिवार बड़े शौक में चला जाएगा और शिवान से अपने पीए से कहेगा कि वो न्यूज जल्दी से बंद करवा दे और वो जल्दी से जल्दी कुछ ऐसा करना चाहेगा जिससे उसकी बहन की शादी ना तूटे क्या शिवानस अपने बहन रादिका की इंगेग्मेंट को तूटने से बचा पाएगा वैले शो से जुड़ी सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस सिरल शिवानस में अदिती लगाएगी शिवानस पर मडर का चार्जस और अब आगे शिवानस के लिए काफी मुश्किल भरे समय आने वाला है शो में शिवानस के भाई और बहन धुरूव और रादिका की एंट्री हो गई है और शिवानस उन दोनों के आने से बहुत खुश है जहां वो अपने भाई बहन से बेन तहां प्यार करता है वही उसकी और अदिती की बिलकुल नहीं बनती उन दोनों के बीच में आई दिन नए क्लैशिस होते रहते हैं पर इस सब के बीच में शिवानस कहीं न कहीं अदिती के स्टाइल से काफ़े इंप्रेज है शो में आपने देखा कि शिवानस और अदिती दोनों ही एक पार्टी में होते हैं जहां पर एक मिसप हो जाता है को अपनी इन्विस्टिगेशन के दौरान पता चलता है कि हनी ने अपनी आखरी कॉल शिवांस को किया था अजिति को शिवांस पर शक होता है कि सभी गलत चीजें उसके उपर जुक रही है और सारी चीजें करेक्ट हो रही है वो शक करेगी शिवांस ने तो कहीं हनी को नहीं सारी अप्डेट्स जाने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस